Hello everyone, welcome to all of you, this is Anju Maurya. और हमारा एक कोशिश है कि जीआईसी के एग्ज़ाम से पहले कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी जो आपको पूछे जाते हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। तो एक छोटा सा वीडियो हमारा रहेगा जिसमें हम एनिमल किंगडम से रिलेटेड कुछ कंफ्यूजिंग टर्म पूछे जाते हैं जीआईसी एग्ज़ाम में, वो बच्चों को बहुत कंफ्यूज करता है, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहला टर्म पूछा जाता है कि एनिमल्स, कौन से एनिमल कोल्ड ब्लडेड हैं और कौन वार्म ब्लडेड है। कोल्ड ब्लडेड का मतलब होता है इनको पोइकिलोथर्मस भी कहते हैं और इनका बॉडी का टेम्परेचर, ठीक है, एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर के साथ चेंज होता रहता है, ओके। और वार्म ब्लडेड का मतलब इनकी बॉडी का टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है, चाहे एटमॉस्फेयर में ठंडी हो, गर्मी हो, कुछ भी हो, इनके बॉडी का टेम्परेचर क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। इसको वार्म ब्लडेड या होमोथर्मस कहते हैं। अब हम देखते हैं कोल्ड ब्लडेड में कौन कौन आता है, तो फिशेस, एम्फीबियन और रेप्टाइल्स आते हैं। वार्म ब्लडेड में बर्ड्स और मैमल आते हैं, ये बात अच्छे से समझिए। अगला हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जो अगला हमारा यहाँ पे टर्मिनोलॉजी है जो कंफ्यूज करता है, क्रैनियल नर्व से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखिए क्रैनियल नर्व्स जो होते हैं टेन पेयर्स और ट्वेल्व पेयर्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। टेन पेयर्स कहाँ होता है, फिशेस और एम्फीबियंस में होता है। और यहीं से हम एक टर्म और निकाल लेते हैं, एमनियोट्स। मतलब कभी-कभी आपसे पूछा जाता है एनिमल, कौन से एनिमल एमनियोट होते हैं, कौन एमनियो एन एमनियोट्स होते हैं, ठीक है। एमनियोट्स का मतलब जिसमें एमनियोटिक लेयर हो और एम एन एमनियोट्स का मतलब जिसमें एमनियोटिक लेयर ना हो। तो आप यहाँ से ऐसे भी याद सक-, कर सकते हो, जिसमें टेन पेयर क्रैनियल नर्व है वो एन एमनियोट होते हैं, जहाँ पे एमनियोटिक लेयर एब्सेंट होती है। और जिसमें ट्वेल्व पेयर क्रैनियल नर्व है वो एमनियोट होते हैं, जहाँ पे एमनियोटिक लेयर प्रेजेंट होती है, वो होते हैं र-, इसको हम कह सकते हैं रेप्टाइल, बर्ड और मैमल में। अब देखिए अभी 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 नया एक क्वेश्चन अब पूछा जाता है कि स्कोलियोडॉन में, स्कोलियोडॉन में, ठीक है, ये फिश है, ठीक है, और यहाँ पे इलेवन पेयर्स क्रैनियल नर्व देखा गया है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ठीक। तो ये हो गया कि यहाँ से हम दो तरीके के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, एमनियोटिक एन एमनियोटिक, ठीक है। और आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जा, जाता है कि बताइए, जैसे हम लोग वहां पे पढ़ते हैं प्लांट में कि कौन सा ऐसा प्लांट है जिसमें सबसे पहले वैस्कुलर बंडल देखा गया था, ट्रैकियो, ट्रैकियोफाइट्स जिसको कहते हैं। तो ट्रैकियोफाइट्स में हमारा क्या-क्या आता है, हमारा आता है टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। इसी तरीके से यहाँ पे सबसे पहली, अब देखिए आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है प्लांट में कि प्लांट की ऐसी कौन सी एबिलिटी हुई, ठीक है, जो पहली बार प्लांट लैंड पे आए। तो कहा जाता है कि पहली बार जो फुल्ली लैंड प्लांट थे वो टेरिडोफाइटा था, और टेरिडोफाइटा में सबसे पहले वैस्कुलर बंडल एराइज हुआ था। तो प्लांट को लैंड पे सर्वाइव करने के लिए वाली जो एबिलिटी है वो क्या थी, वैस्कुलर बंडल। इसी तरीके से आपसे पूछा जाता है कि एनिमल्स को लैंड पे सर्वाइव करने के लिए सबसे पहले एनिमल्स पूरी तरह से टेरेस्ट्रियल हो जाएं, उसके लिए कौन सा फीचर रिस्पॉन्सिबल है, तो आप कहोगे एमनियोटिक एग या एमनियोटिक लेयर, ठीक है, एमनियोटिक लेयर, ये बात आपको अच्छे से याद रखना। और सबसे पहला एनिमल जिसमें एमनियोटिक लेयर डेवलप हुआ था रेप्टाइल। जैसे सबसे पहला प्लांट जिसमें ट्रैकिड या we can say vascular bundle develop हुआ था वो था टेरिडोफाइटा। वैसे ही टेरिडोफाइटा को हम reptile of the plant kingdom भी कहते हैं, ठीक। तो वैसे ही पहला एनिमल जिसमें एमनियोटिक लेयर था वो क्या था, रेप्टाइल था। ये बात भी आपको समझ में आनी चाहिए। और देखिए दूसरे, दूसरे टाइप का क्वेश्चन यहाँ पे और क्या पूछता है, स्कल से पूछता है। यहाँ पे भी बहुत कंफ्यूजन होता है, स्कल मोनोकॉन्डाइलिक है कि डाइकॉन्डाइलिक है। दो तरीके के स्कल होते हैं। मोनोकॉन्डाइलिक का मतलब केवल एक ऑसिपिटल कॉन्डाइल होता है, डाइकॉन्डाइलिक का मतलब दो ऑसिपिटल कॉन्डाइल। अब यहाँ पे याद कैसे करना है, तो आप देखिए मैंने एक ट्रिक बनाया है, मोना रूबी, मोना रूबी और यहाँ पे मैम दी, ठीक है। अगर आप मोना रूबी और मैम दी याद कर लो, आपको कोई रोक नहीं सकता। ये ट्रिक जो है, ये यहाँ से क्वेश्चन, अ, कभी भी गलत नहीं करेंगे आप। मोना रूबी का मतलब, मोना मतलब मोनोकॉन्डाइलिक, रूबी मतलब रेप्टाइल्स और बर्ड्स। रेप्टाइल और बर्ड का स्कल जो होता है मोनोकॉन्डाइलिक होता है, जबकि मैम दी, मैम दी का मतलब देखिए एम से मैमल और ए एम से एम्फीबियन, एम से मैमल और ए एम से एम्फीबियन, दी का मतलब डाइकॉन्डाइलिक। तो ये क्वेश्चन भी आप यहाँ से सही कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या पूछा जाता है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है हार्ट के एक्सेसरी चैम्बर से। हमें पता है कि हार्ट में दो नेसेसरी चैम्बर होते हैं, एक होता है, अ, ऑरिकल और दूसरा होता है वेंट्रिकल। लेकिन कभी-कभी आपसे, एक मिनट, हार्ट के एक्सेसरी चैम्बर से क्वेश्चन से पहले मैंने सर्कुलेशन पढ़ाया होगा कहीं पे, तो, अ, एक मिनट थोड़ा सा इसको देखना पड़ेगा, देख लेते हैं। One minute, one minute, heart accessory chamber, portal system, okay यहाँ नहीं, हार्ट एक्सेसरी चैम्बर। लेकिन हार्ट एक्सेसरी चैम्बर से पहले हमने एक चीज़ और पढ़ाया था, उसको देख लेते हैं। एक मिनट, एक चीज़ यहाँ पे और होनी चाहिए, हमने सर्कुलेशन भी बताया था, ठीक है। एक मिनट, चलिए हम हार्ट एक्सेसरी चैम्बर देख लेते हैं। हार्ट का एक्सेसरी चैम्बर, हाँ ये है, ये है देखिए। अब हम जो तीसरा चीज देखते हैं ना, यहाँ पे सर्कुलेशन और हार्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है। सर्कुलेशन और हार्ट से तो याद रखिएगा कि सर्कुलेशन दो तरीके का होता है, एक सिंगल सर्कुलेशन और एक डबल सर्कुलेशन। अब देखिए सिंगल सर्कुलेशन कहाँ कहाँ होता है? सिंगल सर्कुलेशन केवल फिशेस में होता है और फिशेस का हार्ट दो चैम्बर होता है, ये भी आपको पता होगा। और फिशेस के हार्ट को वेनस हार्ट या ट्यूबुलर हार्ट कहते हैं, ये बात बहुत अच्छे से समझिएगा क्योंकि फिशेस का हार्ट ऐसे ट्यूब लाइक ऐसे होता है, ठीक है, इसको वेनस हार्ट या ट्यूबुलर हार्ट कहते हैं। और याद रखिएगा वेनस हार्ट इसलिए कहते हैं कि फिशेस का हार्ट केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप करता है और फिशेस का हार्ट कितना होता है, टू चैम्बर्ड होता है, ये बात। और यहाँ सर्कुलेशन सिंगल सर्कुलेशन होता है। दूसरा है डबल सर्कुलेशन। डबल सर्कुलेशन में इनकम्प्लीट डबल या मिक्स्ड डबल और कंप्लीट डबल या कंप्लीट डबल सर्कुलेशन, ये दो तरीके के होते हैं। इन इनकम्प्लीट का मतलब जो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसकी मिक्सिंग होती रहती है। तो यहाँ पे आरिकल तो होता है, एक आरिकल राइट एक लेफ्ट आरिकल, ठीक, लेकिन यहाँ पे वेंट्रिकल एक ही है, तो ये वाला ब्लड और ये वाला ब्लड दोनों मिक्स होते रहते हैं, तो इसको हम कहते हैं इनकम्प्लीट। इनकम्प्लीट कहाँ होता है? इनकम्प्लीट होता है एम्फीबियन और रेप्टाइल में। और एम्फीबियन का हार्ट तीन चैम्बर्ड होता है, दो आरिकल एक वेंट्रिकल, जबकि रेप्टाइल का हार्ट थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड होता है, क्योंकि इनका हार्ट जरा ध्यान से देखिएगा, रेप्टाइल का जो हार्ट होता है उसमें दो आरिकल के साथ साथ वेंट्रिकल में ऐसे एक इनकम्प्लीट सेप्टा होता है, कंप्लीट सेप्टा नहीं होता है, वेंट्रिकल पूरी नहीं बनी होती है, इनकम्प्लीट सेप्टा होता है, तो इसको हम कहते हैं थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड। कितना? थ्री एंड हाफ, एक दो और थ्री एंड हाफ चैम्बर्ड रेप्टाइल का। एक एक्सेप्शन है क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल में कंप्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट होते हैं। और कंप्लीट डबल सर्कुलेशन कहाँ होता है? बर्ड और मैमल में, और यहाँ पे फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है दोनों में, दो आरिकल और दो वेंट्रिकल। अब अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछता है, देखिए यहाँ पे भी बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है, हार्ट के एक्सेसरी चैम्बर से क्वेश्चन पूछा जाता है। हार्ट के एक्सेसरी चैम्बर में क्या होता है, इसको भी जरा ध्यान से हम लोग देख लेते हैं कि हमें पता है दो एक्सेसरी चैम्बर होते हैं, एक साइनस वेनोसस और एक ट्रंकस या कोनस आर्टरियोसस। हमेशा याद रखिएगा साइनस वेनोसस आरिकल से जुड़ा होता है, ठीक, और ट्रंकस या कोनस आर्टरियोसस वेंट्रिकल से जुड़ा होता है। क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है? साइनस वेनोसस का इवोल्यूशन पूछा जाता है। तो आप याद रखिएगा साइनस वेनोसस वेल डेवलप होता है, फिशेस और एम्फीबियन दोनों में पाया जाता है। साइनस वेनोसस रिड्यूस होता है रेप्टाइल में और एब्सेंट होता है बर्ड और मैमल, मतलब हम लोगों में साइनस वेनोसस नहीं होता। एज इट इज क्वेश्चन आ सकता है, आप इसको ध्यान से समझ लीजिए। अगला क्वेश्चन है पोर्टल सिस्टम, बहुत ध्यान से समझिएगा।
किसी लेक्चर में मैं आपको पोर्टल सिस्टम का डिटेल बताऊंगी कि क्या होता है पोर्टल सिस्टम। बस आप अभी यहाँ पे रिवीजन के लिए पढ़ लीजिए। रेनल पोर्टल सिस्टम तीन तरीके का है, ठीक है, तीन तरीके का, रेनल, हिपैटिक और हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम। अब हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो याद रखिएगा renal portal system well develop होता है फिशेस और एम्फीबियन में, रिड्यूस्ड होता है रेप्टाइल में, एब्सेंट होता है बर्ड और मैमल में। जैसे मैंने साइनस वेनोसस बताया था बिल्कुल वैसे ही। तो renal portal system well develop होता है फिशेस और एम्फीबियन में, रिड्यूस्ड होता है रेप्टाइल में और एब्सेंट होता है बर्ड और मैमल में। जबकि हिपैटिक पोर्टल सिस्टम सारे के सारे वर्टिब्रेट्स में प्रेजेंट होता है, फिशेस, एम्फीबियन, या आप ऐसे कह सकते हो हिपैटिक पोर्टल सिस्टम कहाँ होता है, एम्फीबियन, रेप्टाइल, बर्ड और मैमल और फिशेस में भी होता है, किसी किसी फिश में होता है। और हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम भी हायर वर्टिब्रेट्स जैसे टेट्रापोडा में प्रेजेंट होता है। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है आपको रेनल पोर्टल सिस्टम से। अब यहाँ पे आप इस चीज़ को ध्यान से समझ लीजिएगा, जितनी भी पॉइंट मैंने आपको बताए हैं ये एग्जाम में किसी न किसी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। सो ऑल the best, आप लोग अच्छा करिए। मैं ऐसे और सारे वीडियोस आपको बताऊंगी, आप वहां से इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ सकते हैं।